हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में reet 2017 जो कि 11 फेब 2018 को कंडक्ट करवाया गया था के पेपर लेवल सेकंड में पूछे गए हिंदी लैंग्वेज फर्स्ट पोर्शन के 30 क्वेश्चन सॉल्व किए गए हैं। एंड फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, मैं केवल इसीलिए यहाँ आया था, वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? अव्यय संबंधी, क्रिया संबंधी, लिंग प्रयोग संबंधी, वचन संबंधी। ऑप्शन ए अव्यय संबंधी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन और साहित्य का घोर संबंध है, वाक्य का शुद्ध रूप कौन सा है? जीवन और साहित्य में निकट संबंध है, जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध है, जीवन और साहित्य का पास का संबंध है, या जीवन और साहित्य में परस्पर संबंध है। बी ऑप्शन, जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु की पूर्ति की तुलना में मांग अधिक, आशय की लोकोक्ति कौन सी है? ये होगी एक अनार 100 बीमार, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, घास काटना मुहावरे का सही अर्थ बताइए। घास काटने से अर्थ होता है गुणवत्ता का ध्यान रखे बिना जैसे तैसे काम निपटाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बोनस क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्बोधन विधि का उपभेद नहीं है। दृश्य विधान, अभिनय, कहानी, अनुवाद। अनुवाद उद्बोधन विधि का उपभेद नहीं है। So correct answer option D. Next question, व्याकरण शिक्षा स्वतंत्र रूप से किस विधि में नहीं दी जाती है? भाषा संसर्ग विधि, आगमन विधि, निगमन विधि या पाठ्यपुस्तक विधि। ऑप्शन ए भाषा संसर्ग विधि में। नेक्स्ट क्वेश्चन, BS Bloom ने शिक्षा में कौन सा नवीन आयाम दिया है? हर्बर्ट उपागम, मूल्यांकन उपागम, RCEM उपागम या मॉरिसन उपागम। बी ऑप्शन मूल्यांकन उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्लेषणात्मक विधि में प्रयोग होता है शब्द से वर्ण, वर्ण से शब्द, शब्द से वाक्य या वाक्य से पैराग्राफ। ऑप्शन ए शब्द से वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बोनस क्वेश्चन था क्योंकि 31 का मानक रूप ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तनी की विधिवत शिक्षा का ज्ञान किस स्तर पर हो जाना चाहिए? प्राथमिक स्तर पर, उच्च प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर या उच्च माध्यमिक स्तर पर? करेक्ट आंसर होगा प्राथमिक स्तर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषिक सामग्री है मूल विषय वस्तु, प्रत्यय, शब्दावली, मूल विषय वस्तु एवं प्रत्यय। करेक्ट आंसर शब्दावली। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुलेटिन बोर्ड है, बुलेटिन बोर्ड एक दृश्य सामग्री है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक विश्वसनीय परीक्षण है शिक्षक निर्मित परीक्षण, मौखिक परीक्षण, आत्मनिष्ठ परीक्षण या प्रमापीकृत परीक्षण। ऑप्शन डी प्रमापीकृत परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, CCE में व्यापकता का आशय निम्नांकित से नहीं है। विषयों की व्यापकता, उपकरणों की व्यापकता, दायरे की व्यापकता या प्रश्नों की व्यापकता। ऑप्शन डी प्रश्नों की व्यापकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बालक जरूरत से ज्यादा अपने आप को असमर्थ समझ रहा है, वह हीन भावना ग्रंथि से पीड़ित है और आत्मविश्वास खो बैठा है। एक शिक्षक के नाते आप उसका उपचार करेंगे सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार से या दंड देकर या परिवार को सूचना देकर या मित्रों के साथ घूमने की प्रेरणा देकर। Option A is the correct answer, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न का प्रकार है आलोचनात्मक प्रश्न, विश्लेषणात्मक प्रश्न, मिलान प्रश्न या व्याख्यात्मक प्रश्न। इनमें से मिलान प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौन पठन का लाभ है। मौन पठन चुपचाप मन ही मन किया जाता है, पढ़ते वक्त शब्दों का उच्चारण नहीं किया जाता। उच्चारण अभ्यास हेतु अवसर मिलता है, स्वाध्याय की प्रवृत्ति विकसित होती है, पठन की शुद्धता का संवर्धन होता है, एकाग्रचित्त होकर ध्वनियों का शुद्ध उच्चारण करना। Correct answer option B. Next question, एक अच्छे मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। वैधता, वस्तुनिष्ठता, आत्मनिष्ठता, व्यापकता। Correct answer option C. Next question, ये एक बोनस क्वेश्चन था। नेक्स्ट हमारे पास गद्यांश है और इस गद्यांश को पढ़कर क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर 55 तक के उत्तर देने हैं। गद्यांश पढ़ते हैं। स्वावलंबन सफलता की कुंजी है। स्वावलंबी व्यक्ति जीवन में यश और धन दोनों अर्जित करता है। दूसरे के सहारे जीने वाला व्यक्ति तिरस्कार का पात्र बनता है। निरंतर निरादर और तिरस्कार पाता हुआ वह अपने आप में हीन भावना से ग्रस्त होने लगता है। जीवन का यह तथ्य व्यक्ति के जीवन पर ही नहीं वरना जातीय व राष्ट्र पर भी लागू होता है। यही कारण है कि स्वाधीनता संघर्ष के दौरान गांधी जी ने देशवासियों में जातीय गौरव का भाव जगाने हेतु स्वावलंबन का संदेश दिया था। चरखा आंदोलन और दांडी कूच इस दिशा में गांधी जी के बड़े प्रभावी कदम सिद्ध हुए। स्वावलंबन के मार्ग पर चलकर ही व्यक्ति, जाति, समाज अथवा राष्ट्र उत्कर्ष को प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, तिरस्कार शब्द में कौन सी संधि प्रयुक्त हुई है? तिरह धनकार, विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीन भावना शब्द में कौन सा समास है? हीन है जो भावना, कर्मधारय समास, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्कर्ष का सही विलोम बताइए। अपकर्ष, अपयश, अपकार, अवनति। ऑप्शन ए अपकर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वावलंबी शब्द के लिए प्रयुक्त सही वाक्यांश है। स्वावलंबी उसे कहते हैं जो हर प्रकार से आत्मनिर्भर हो, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से विदेशी शब्द बताइए। राष्ट्र, निरंतर, व्यक्ति, दौरान। दौरान शब्द विदेशी है। एक और गद्यांश है और इस गद्यांश को पढ़कर क्वेश्चन नंबर 56 से 60 यानी लास्ट 5 क्वेश्चंस आंसर करने हैं। गद्यांश, आज के विज्ञान युग में प्रदूषण की समस्या एक बड़ी चुनौती बनकर खड़ी है। उद्योगों के विस्तार के साथ साथ प्रदूषण भी और अधिक बढ़ा है। धरती का वायुमंडल इतना विषैला हो गया है कि किसी भीड़ भरे चौराहे पर सांस लेने में भी दिक्कत महसूस होने लगती है। प्रकृति में जब तक संतुलन बना हुआ था तब तक जल और वायु दोनों ही शुद्ध थे। उपयोगितावाद के हाथों प्राकृतिक साधनों का अंधाधुंध दोहन हुआ है। परिणाम स्वरूप वातावरण में निरंतर प्रदूषण बढ़ा ही है। आज स्थिति यह हो गई है कि न केवल हवा बल्कि जल स्रोत भी दूषित हो गए हैं। इतना ही नहीं, अब तो ध्वनि प्रदूषण के दुष्परिणाम भी सामने आने लगे हैं। यदि हम अब भी नहीं संभले तो उसके विनाशकारी परिणाम शीघ्र सामने आएंगे। क्वेश्चन नंबर 56, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्दों से असंगत है? विनाश, स्थिति, वातावरण, परिणाम। इनमें से बाकी शब्द पुल्लिंग है, स्थिति शब्द स्त्रीलिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से वह शब्द बताइए जिसका वचन अथवा लिंग किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलता। आलसी, लिपि, दीवार, जल। ऑप्शन डी जल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयोगितावाद शब्द का सही अर्थ बताइए। उपयोगितावाद शब्द का अर्थ होता है अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक हित साधन धर्म, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि हम अब भी नहीं संभले तो उसके विनाशकारी परिणाम शीघ्र सामने आएंगे। वाक्य में कौन से काल की प्रयुक्ति हुई है? ऑप्शन डी, संभाव्य भविष्य काल। लास्ट क्वेश्चन, सभी चौराहों पर बहुत भीड़ रहती है। वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ बताइए। रेखांकित शब्द है चौराहा, जिसका अर्थ होता है एकाधिक स्थान जहां पर चार रास्ते मिलते हों, ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स, ये थे हिंदी के 30 क्वेश्चंस जो कि हमने RBSE के द्वारा रिलीज की गई आंसर की के साथ सॉल्व किए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो और हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.